नमस्कार दोस्तों, India ki Baat में आपका स्वागत है। आज स्टूडियो में India ki Baat में चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अदिति और मुकुल, आप दोनों का स्वागत है। जिन तीन अहम मुद्दों पे आज हम आपके साथ चर्चा करेंगे उसमें सबसे पहले है 18वीं Loksabha, किसका पलड़ा रहा भारी? Loksabha, राज्यसभा, राष्ट्रपति का अभिभाषण, उस पर धन्यवाद ज्ञापन, सारा समारोह जो हुआ संसद के भीतर, उसमें यह बाइट सुनिए और फिर हम जाते हैं दूसरे और तीसरे मुद्दे पर।
नरेंद्र मोदी जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, बीजेपी पूरा हिंदू समाज नहीं है, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं है।
और दूसरा मुद्दा है हाथरस हादसा, दर्दनाक हादसा जिसे साजिश बनाने की कोशिश हो रही है और साजिश के आड़ में किसे बचाने की कोशिश कर रही है योगी सरकार, यह है सबसे बड़ा सवाल। आखिर 130 जिंदगियाँ और सैकड़ों परिवार क्यों हुए तबाह, कौन है इसका जिम्मेदार, इस पर हम चर्चा करेंगे। और तीसरा मुद्दा है 4 जून को जब परिणाम सामने आया Loksabha का, उसके बाद से लेकर अभी तक जो नफरत का उफान है उसके पीछे जिम्मेदार कौन है। खास तौर से देखिए यह रिपोर्ट जो बता रही है कि तब से लेकर आज तक 8 mob lynching हो चुकी है, 6 मॉब वायलेंस है और 3 डिमोलिशन ड्राइव्स यानी बुलडोजर चले हैं और कहने की जरूरत नहीं सब मुसलमानों पर चले हैं। यह क्या चल रहा है इस भारतीय लोकतंत्र में? लेकिन सबसे पहले हम चर्चा करेंगे 18वीं Loksabha, क्योंकि इस बार की जो Loksabha है वह अपने आप में जबरदस्त रही है। शायद अगर sansad tv के आंकड़ों को माने तो 2014 और 2019 के बाद सबसे ज्यादा जो देखा गया है sansad tv देखा गया है। न 19 में तो इसको देखने वाले लोगों की संख्या बहुत कम थी, इस बार इसका टीआरपी बहुत बढ़ा है और उसकी क्या सॉलिड वजह है इस पर हम आपके साथ चर्चा करेंगे। सबसे पहले पंच बताएँगी अदिति।
भाषा, मेरा पंच ये है कि 10 साल बाद एक सशक्त विपक्ष जो संसद में आया है, सत्ताधारी पक्ष लग रहा है, उसके गले से ये बात नीचे उतर नहीं रही है, तो वो झल्लाहट साफ नजर आ रही है। प्रधानमंत्री मोदी जी को फर्स्ट टाइम पूरे विपक्ष को सुनने पर मजबूर होना पड़ रहा है, तो मेरे हिसाब से यही एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
मुकुल, कैसे देखते हैं 18वीं Loksabha, किसका पलड़ा भारी?
भाषा मेरा साफ़ मानना है कि विपक्ष ने पहले दिन से ही बढ़त ले ली है। प्रतिपक्ष के नेता ने पहले भाषण से ही बढ़त ले ली है, जिसे मोदी जी ने बालक बुद्धि विलाप कहा, वो अहंकारी बुज़ुर्ग के बयानों पर भारी पड़ा। और मुझे लगता है कि ये पूरी की पूरी जो ब्रिगेड, मोदी ब्रिगेड या मोदी कैबिनेट जो उनके जवाब में खड़ी हुई, वो उनके सवालों का जवाब नहीं दे पाई। भाषा आप कैसे देखती हैं इसे?
देखिए, मेरा बिल्कुल साफ़ मानना है कि 2014 के बाद पहली बार मोदी जी को लोकतंत्र का पाठ मिला है कि लोकतंत्र होता क्या है, कैसे चलती है सदन। और उससे भी बड़ी बात कि जिस तरह से विपक्ष ने मजबूर किया उन्हें कम से कम राज्यसभा में मणिपुर का ज़िक्र करने के लिए, नीट का ज़िक्र करने के लिए, वह बता रहा है कि विपक्ष का तीर बिल्कुल निशाने पे लगा है। अदिति, एक बात जो दिखाई दे रही है, जो हमने शुरू में भी दिखाया, और मुझे लगता है कि 18वीं Loksabha की सबसे बड़ी जो तस्वीर है वह नेता प्रतिपक्ष का, राहुल गांधी का सदन के भीतर खड़े होकर बोलना, नहीं नहीं प्रधानमंत्री आप सारा हिंदू समाज नहीं है। हालाँकि बाद में सब एक्सपेंज कर दिया गया, लेकिन बहुत जरूरी है सोशल मीडिया के दौर में आ, सारी चीजें आप हटा नहीं सकते हैं। तो ये जो तस्वीर है जिसमें वो पूरे आक्रामक ढंग से हिंदू समाज कौन है कौन नहीं है इसकी डेफिनेशन एक्सप्लेन करते हैं, तो ये एक बड़ा अलग ढंग का नजारा दिखाई दिया।
बिल्कुल, और एक बात तो ये है कि एलओपी होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, जिस वजह से राहुल गांधी को भी इतना टाइम मिला। और सिर्फ़ राहुल गांधी ही नहीं, आप देखेंगी कि काफ़ी इस तरह नए नए जो सदस्य इस बार आए हैं, उन्होंने विपक्ष सत्ताधारी पक्ष को बिल्कुल, जिसे कारगिल के जैसे हैं, उन्होंने बिल्कुल मुसलमानों पे जो बढ़ते अत्याचार हैं उनके बारे में बात की। महुआ मोयत मोइत्रा हैं, सुदामा प्रसाद हैं, उन्होंने मेहनत कश जनता की बात की। तो हर एक को जो बात बोलने का मौका मिला, उससे एक नया रंग ही आ गया संसद में। और विपक्ष को मुझे लग रहा है कि ये बात जो है गले से उतर नहीं रही है कि अब उन्हें सुनना पड़ेगा।
मुकुल, एक बात दिखाई दी कि जैसे ही आ, ये पूरा सदन सैनिटाइज हुआ, उससे पहले रेजोल्यूशन पास किया गया कि अब कोई भी शपथ लेते समय नारे नहीं लगाएगा। तो यहाँ तक मजबूर होना पड़ गया सत्ता को कि वो बाकायदा, क्योंकि पिछली बार जब आतंकीवादी कहा, आ, पूरी अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया विदुड़ी ने दानिश अली के खिलाफ, सत्रहवीं Loksabha का मैं जिक्र कर रही हूं, तब कोई इस तरह का एक्शन नहीं लिया, लेकिन इस बार इतना आतंकित हो गए जय संविधान के नारे से।
हाँ, यही बात। सबसे पहले तो जय संविधान का नारा इतनी बार लगा है, तो संविधान और संविधान दिखाकर शपथ ली गई है, तो ये एक परेशानी का सबब है, क्योंकि वो संविधान का पाठ ही इस सरकार को सिखाना चाह रहे हैं। वो सारे सवाल संविधान और लोकतंत्र के इर्द गिर्द ही हैं। और जो जैसे आपने बात की हिंदू वाला जिक्र, बहुत जरूरी था कि क्योंकि पूरे हिंदू धर्म की ठेकेदार बन गई है बीजेपी, उसका पूरा जो पूरा जेस्चर है, जो प्रधानमंत्री की बात करने का तरीका है, जो उनके मुद्दे हैं, जो नारे हैं, जो जुमले हैं, जिस पे उन्होंने पूरी चुनावी कैंपेन किया, वो पूरा हिंदू धर्म के इर्द गिर्द ही उन्होंने उसे रचा। तो उस पर एक प्रहार करना ज़रूरी था। लेकिन इसके अलावा भी राहुल गांधी ने कई सवाल उठाए, चाहे वो अग्निवीर का सवाल उठाया, चाहे वो नीट का सवाल उठाया, और किसी का भी जवाब सही ढंग से, चाहे एमएसपी का सवाल उठाया, मोदी और मोदी कैबिनेट के मंत्री नहीं दे सके। मुझे लगता है ये बहुत बड़ी जीत है विपक्ष की। और इस समय सोशल मीडिया पर जिस तरह चल रहा है, आपको प्रधानमंत्री का इतने भाषण नहीं मिलेंगे जितना राहुल गांधी का भाषण आपको मिलेगा। और ये मुझे लगता है कि एक बढ़त बनाई है, लगा है कि संसद है, भारतीय संसद है, जिसमें एक विपक्ष भी है।
अदिति, मैंने इसीलिए ज़िक्र किया कि sansad tv को भी अगर आप देखें कि कितने लोग किस समय देख रहे थे तो उसकी जो आंकड़े हैं वह बता रहे हैं कि जब राहुल गांधी बोल रहे थे, जब महुआ मोइत्रा बोल रही थी, तब देखने वालों की संख्या मोदी जी को देखने वालों की संख्या से करीब चार पाँच गुना ज़्यादा थी। ये आ, सिर्फ़ sansad tv की बात है, सोशल मीडिया अगर आप हटा दें तो। तो एक चीज़ जो मुझे दिखाई दे रही है कि लेकिन विपक्ष की बातें कितना मोदी जी सुन पा रहे हैं, क्या कुछ चाल चरित्र चेहरा बदला है आपको दिखाई देता है सदन के भीतर?
चेहरे में मतलब थोड़ा सा बुझापन तो दिखता है, लेकिन
द, दस बार पानी भी पिया उन्होंने।
हाँ दस बार पानी भी पिया है। और जैसा आप बता रही हैं कि बाकी खबरें आ रही हैं कि बाद में भी व्यूअरशिप जो है इंडिविजुअल एमपीज की और बाकियों की मोदी जी के उससे कहीं ज़्यादा है। तो लोग सुनना चाहते हैं विपक्ष को। आप माइक बंद करेंगे, आप कैमरा हटा देंगे, ये जो है ये आप चलेगा नहीं। अब ये नया दौर आ गया है, सब अपनी अपनी रिकॉर्डिंग। और आपने देखा होगा कि राहुल गांधी ने बाद में जो एक्सपंज किया है या जो बोला भी है, उन्होंने अलग से एक वीडियो रिकॉर्डिंग करके कर दी है, उसकी व्यूअरशिप आ अगर आप वहाँ नहीं बोलने देंगे या हटा देंगे तो फिर वो अलग से उसको एक काउंटर, तो वो एक जो एक आक्रामक विपक्ष है वो एक बहुत ही मैं सोचती हूँ कि लोकतंत्र के लिए बहुत ही अच्छा है।
मुकुल, एक चीज़ मुझे जो दिखाई दे रही है, जो पहले राहुल गांधी चुनाव प्रचार के मूड में, क्योंकि दोनों लोग चुनावी प्रचार के मूड में ही सदन के भीतर भी दिखाई दे रहे थे, कि Loksabha नहीं लेकिन राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मणिपुर का ज़िक्र करना पड़ा। तो आ, और ये हालाँकि विडंबना थी कि जिस समय वो कह रहे थे कि बहुत कुछ अच्छा हो गया है, शांति आ गई है पहले से, उसी दिन सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि मणिपुर की राज्य सरकार पे हम विश्वास नहीं कर सकते हैं, एक कुकी अंडर ट्रायल का मामला है कि आप विश्वसनीय नहीं है। लेकिन आखिरकार मणिपुर बोलना पड़ा उनको।
हाँ तो मणिपुर, और वो कह रहे हैं, वो गृह मंत्री की आड़ लेकर कह रहे हैं कि हमने बहुत कुछ किया, और वो कह रहे हैं कि ये नॉर्थ ईस्ट को कांग्रेस अपना जैसे भारत का हिस्सा नहीं मानती थी, लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो राहुल ने उठाया कि ये मणिपुर को भारत का हिस्सा नहीं मानते, भारत का प्रदेश नहीं मानते, वरना क्या वजह है कि एक एक गली मोहल्ले में जो चुनावी सभाएँ की हैं मोदी जी ने, एक चुनावी सभा मणिपुर में नहीं कर सकते थे क्या? उन्होंने इसका जवाब नहीं दिया, वो तो चुनाव प्रचार के लिए भी नहीं गए। और जहाँ तक जैसे sansad tv की बात आई, मुझे एक और नाम लेना चाहूँगा, चंद्रशेखर आजाद, उन्हें भी बहुत सुना गया इंडिविजुअल के तौर पर। और वो जो <clears throat> चीजें माइक हटाना और कैमरा हटाना वो सब सीख गया विपक्ष। राहुल गांधी ने बार बार जोर दे के कहा, देखिए मेरे से माइक बंद हो गया, मेरे से कैमरा हट गया, और बार बार मजबूर होकर उन पर फिर फोकस करना पड़ा।
जी जी।
यानी वो भी संसद और स्पीकर तक कोई एक लोकतंत्र का पाठ पढ़ा रहे हैं कि जब हम बोल रहे हैं तो हमारे पर भी कैमरा फोकस कीजिए।
आ, दो लोगों का नाम मैं ज़रूर लेना चाहूँगी और आपके रिएक्शंस लूँगी उस पर। बिनोय ओकीजाम जो मणिपुर से जीत कर आए हैं, जेएनयू के प्रोफेसर रहे हैं, और उनका जो भाषण था जिसे उन्होंने मिडनाइट स्पीच कहा और बताया कि किस तरह से मणिपुर में जो साठ हज़ार लोग मतलब बहुत ओजस्वी भाषण और एजेंडा सेट करने वाला भाषण, एक तो वह, और जो कश्मीर श्रीनगर से चुने गए हैं मेहदी, उसका आ, उनका भाषण, दोनों भाषणों ने देश के उन इलाकों के बारे में चर्चा को तेज किया जिनके बारे में सदन खामोश था। तो ये जो दो नए और बिल्कुल दोनों नए चेहरे हैं भारतीय राजनीति के लिए, कैसे आप देखती हैं कि बिनोय ओकीजाम की जो पूरा भाषण था उसका क्या राष्ट्रीय राजनीति पे कोई असर पड़ेगा?
जी, मुझे लगता है ज़रूर पड़ेगा, लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि उनको बेचारों को बीच रात का एक टाइम मिला था, लेकिन फिर भी सोशल मीडिया वगैरह की वजह से उनको सुन पाए हम। लेकिन मणिपुर का जिस तरह से उन्होंने मतलब जो जज़्बा रखा है सामने, वो मुझे लगता है उसका असर पड़ेगा, शायद उसी का असर हो कि ज़िक्र मात्र तो हुआ। और दूसरी बात जो आपने श्रीनगर के एमपी की बात कही, वो बहुत ही ज़रूरी थी, क्योंकि उस चीज़ पर मुझे लगता है कि विपक्ष भी थोड़ा-सा बाहर अभी उतना बोल नहीं रहे थे जिस तरह से मुसलमानों के ऊपर आक्रामक हमले हो रहे हैं चुनाव रिजल्ट्स के बाद। तो हाँ, मुझे लगता है कि उन दोनों इन दोनों के भाषणों का ज़रूर असर पड़ेगा।
मुकुल, जो हमें दिखाई दिया मोदी जी ने जो राज्यसभा में जवाब दिया उसमें दो क्लेम्स उन्होंने किए, एक तो मणिपुर वाला और दूसरा कश्मीर को लेकर भी। इसीलिए मैंने जान जानबूझ के रुहुल्लाह मेहदी का जिक्र किया जो एनसी के सांसद हैं श्रीनगर से। तो उन्होंने जो मुद्दा रखा, लेकिन उसको लेकर इंडिया गठबंधन भी बड़ा खामोश खामोश सा रहा।
कश्मीर को लेकर इंडिया गठबंधन या कांग्रेस उसकी भी राजनीति या उसकी नीतियाँ भी बहुत एकदम उस तरह से नहीं है। जिस तरह धारा 370 का सवाल था, उसे भी चुनाव में बीच में फिर उस पर बात नहीं की गई कि उसे हम वापस लाएँगे, नहीं लाएँगे, जो उसका स्टेटस है। और तो कश्मीर को लेकर मुझे कई मुद्दों पर डिफेंसिव हो जाता है अपोजिशन भी। तो वही एक मुद्दा था चा, और चाहे आपने मणिपुर की बात की, लद्दाख की भी बात है, इन तमाम जगह से जो लोग आए हैं वो अपनी पीड़ा रख रहे हैं, दरअसल अपने सवाल रख रहे हैं और सरकार के पास उनके जवाब नहीं है, लेकिन विपक्ष उन्हें उस तरह नहीं घेर पा रहा। एक सामूहिक सहमति बने राष्ट्रीय स्तर पर, मुझे लगता है कश्मीर का सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। अब वहाँ विधानसभा चुनाव भी जल्द से जल्द होने चाहिए। इन सब बातों को एड्रेस कौन करेगा? ये सिर्फ एक जुमलेबाजी की हमने इसे जोड़ दिया, वहाँ बहुत शांति आ गई है, वहाँ इतना वोट हुआ, इतना वोट हुआ, लेकिन आप नहीं गए, बीजेपी उस चुनाव में शामिल नहीं हुई, घाटी में उसने चुनाव नहीं लड़ा, तो यानी उसे खुद ये अपना कॉन्फिडेंस नहीं है कि हमारी वहाँ कोई पहुँच है।
एक संक्षेप में मैं आप लोगों से त्वरित टिप्पणी चाहूँगी।
तो
मोदी जी का Loksabha में जो जवाब था उसे लेकर अलग अलग ढंग से उसकी विवेचना हो रही है, एनालिसिस हो रही है, जो होनी ज़रूरी है। और उसमें जिन शब्दों का उन्होंने इस्तेमाल किया, एक का ज़िक्र मुकुल ने किया, बालक बुद्धि विलाप जो चल रहा था वो, लेकिन और भी कई शब्द हैं जो बहुत ऑब्जेक्शनेबल थे एज अ पीएम, जैसे खून लग जाना, चोरी करना आदि इत्यादि, जो सारे शब्द वो पहले चुनाव प्रचार में इस्तेमाल करते रहे विपक्ष के, तो विपक्ष के लिए उनका कोई एटीट्यूड बदला नहीं,
हाँ, तो भाषा इसमें मैं आपसे सहमत हूँ कि वो चुनाव प्रचार प्रचार का ही भाषण लग रहा था। एक प्रधानमंत्री की भाषा नहीं लग रही थी, जो कि हम सोच रहे थे कि कम से कम अब कुछ तो मतलब सॉलिड बोलेंगे।
क्योंकि रिडिक्यूल करते हुए मोदी मोदी जी नजर आए, यहाँ तक पहुँच गए, शोले की मौसी तक पहुँच गए।
तो प्रचार मुद्रा में बिल्कुल।
हाँ ना तो चुनाव प्रचार में उन पे अपनी पार्टी की और अपनी सरकार की उपलब्धि बताने के लिए कुछ था, ना उन्होंने संसद संसद में जैसे अदिति ने कहा सही, प्रधानमंत्री के तौर पर एक हमें जिम्मेदार भाषण, एक गंभीर भाषण चाहिए था जिसमें वो बात करते, लेकिन वो सब वही जैसे उन्होंने उससे पिछली Loksabha में किया, इस Loksabha में किया, वो एक अजीब ही मोड में रहते हैं और वो बस कांग्रेस पर लांछन लगाना, राहुल को मजाक उड़ाना, इस तरह से वो इस भाषा का इस्तेमाल करते हैं।
जी, जी।
मुझे लगता है कि भारतीय जनता को, नागरिकों को भी ये बात पसंद नहीं आ रही। उन्हें ये समझना चाहिए था कि यही पार्ट है कि उन्हें अब बहुमत से दूर रखा गया है, लेकिन वो सीखने के लिए तैयार नहीं है।
तो चलिए इंतजार करते हैं कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के नाम रहा पहला जो सत्र था। अब हम चलते हैं अपने दूसरे मुद्दे की तरफ, जो दर्दनाक तस्वीरें आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं, वे तस्वीरें बता रही हैं कि भारत में जो एक पूरा का पूरा रिलीजियस फैनेटिज्म यानी धार्मिक अंधता पूरी फैली हुई है और इसको जो राजनीतिक वरदहस्त मिला हुआ है, यह शख्स कोई नया शख्स नहीं है जो बाबा बना हुआ है, जो Bhole baba बना हुआ है। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल यह है कि जब इतना बड़ा हादसा हो जाता है, 121 लोगों की मौत हो जाती है, जिसमें अधिकांश महिलाएँ, अधिकांश गरीब महिलाएँ, उनके बच्चे, उसके बाद भी सारा सिस्टम इस बाबा को बचाने पर है। जब हम बात कर रहे हैं तब तक इस बाबा के खिलाफ एफआईआर नहीं होती है। जिस राज में हम बात कर रहे हैं वहाँ पर इंस्टेंट जस्टिस का दौर चल रहा है, जिसका हम विरोध करते हैं, जहाँ बुलडोजर बात बात पे चलता है मुसलमानों के खिलाफ, दलितों के खिलाफ। लेकिन यहाँ देखिए बाबा भागा हुआ है, फरार है, और द ग्रेट योगी जी और उनकी पुलिस अभी तक उसे खोज नहीं पाई है, एफआईआर में उसका नाम नहीं है। क्यों बत, बताएँगे मुकुल।
मेरा सीधा मानना है कि देखिए, जो बाबागिरी का एक खेल चल रहा है, दो तरह के हाथ से चल रहे हैं। एक तरफ अंधविश्वास, अज्ञानता को बढ़ावा दिया जा रहा है और एक तरह इस तरह से लोगों की मौत हो रही है। तो सीधी जिम्मेदारी तय होनी चाहिए बाबा की भी और शासन प्रशासन की भी।
क्या है इस पे पंच अदिति?
भाषा में मुकुल जी से सहमत हूँ, शासन और प्रशासन दोनों की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि धार्मिक आयोजन किस स्तर पे होते हैं और उनके वहाँ पर कोई भी इंतज़ाम प्रशासन ने किस प्रकार किया था। वहीं प्रतिरोध या कोई प्रोटेस्ट अगर होता है तो आप देखिए कितनी की कितनी वहाँ पुलिस और वाटर कैनन और ये सब लेके खड़े रहते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है जो प्रशासन की भी है और आयोजकों की भी है। क्या है आपका पंच भाषा?
मेरा साफ़ मानना है, जो दिखाई दे रहा है कि साजिश की आड़ में साजिश हो रही है और यहाँ पर योगी आदित्यनाथ और उनकी सरकार उसमें कॉम्प्लिसिट यानी भागीदार नज़र आ रही है कि बाबा को किसी तरह से बचाया जा सके। जिस स्वर में बाबा बोल रहे हैं कि कुछ अराजक तत्व थे, उसी स्वर में योगी आदित्यनाथ बोल रहे हैं कि कुछ गेम हो सकता है, कोई साजिश थी जो बहुत खतरनाक संकेत है। मुकुल, एक बात साफ़ दिखाई दे रही है, सब कुछ हो गया, मारे जाने वाले लोग, अगर योगी आदित्यनाथ के शब्दों का इस्तेमाल करूँ, सारे हिंदू हैं, सारी महिलाएँ हैं और बच्चे हैं बड़ी संख्या में, लेकिन फिर भी कहीं से भी किसी को गुस्सा नहीं आ रहा है कि तुरंत इंस्टेंट जस्टिस हो। क्यों?
हाँ वही है कि क्योंकि पूरा जिस तरह से हमारे बहुत सेलेक्टिव गुस्से आता है, बहुत हम उस पर द्रवित होते हैं, कुछ चीज़ों को हम बिल्कुल छुपा जाते हैं इस मामले में, क्योंकि धर्म का ये खेल है और खोल है बाबा के पास, वो आवरण है। तो बीजेपी को भी ये सूट करता है कि वो बाबाओं पर ना ज़्यादा कुछ प्रहार करे या एफआईआर करे, क्योंकि बाबाओं की भक्त मंडली के ज़रिए उसका भी प्रचार होता है, चाहे वो गुरमीत राम रहीम के ज़रिए करें चाहे धीरेन्द्र शास्त्री के ज़रिए करें, वो लगातार इन लोगों को प्रश्रय देती है, बढ़ावा देती है, उससे उसकी राजनीति चलती है। तो इसलिए बाबाओं पर वो कोई एफआईआर या बहुत जल्दी कोई एक्शन लेने नहीं जाती। और गुस्सा हमें इसलिए नहीं आता क्योंकि एक धर्म का मामला है। आप देखें, चाहे वो हम केदारनाथ में भीड़ लगा दें, चाहे कहीं लगा दें, इन बारे इस इन बातों पर सोचा नहीं जा रहा और इसे अपनी ज़िम्मेदारी और सरकार की ज़िम्मेदारी के तौर पर नहीं देखा जा रहा।
लेकिन अदिति, जो चीज दिखाई दे रही है कि अभी भी तमाम लोग बात कर रहे हैं उस बाबा को प्रोटेक्शन सिर्फ़ उसके फॉलोअर्स नहीं कर रहे हैं जो उसके भक्तगण हैं, क्योंकि उनकी भी फुटेज चल रही है। आज भी अखबारों में तमाम जगहों पे लोगों ने ये कोर्स दे रखे हैं, सोशल मीडिया और कल का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दो दिन से ही चला रहा है कि अभी भी भक्ति में कमी नहीं है। लेकिन सवाल अकाउंटेबिलिटी का है। इतना समय बीत गया, अभी तक एक गिरफ्तारी नहीं, कोई जिम्मेदार, शासन प्रशासन, बाबा तीनों चंगे घूम रहे।
बिल्कुल, जैसा आपने कहा और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यह है कि एफआईआर में नाम तक नहीं है Bhole baba का। ले उसी तरह आप देखिए एनटीए में जो मुख्य मुख्य हैं वो बिल्कुल सुरक्षित हैं, इधर उधर के।
आप नीट की बात कर रहे हैं जी।
हाँ, एनटीए जो नेशनल
जो
टेस्टिंग है।
टेस्ट, हाँ नीट की बात कर रही हूँ, उसमें जो मेन आदमी है वो अभी तक सुरक्षित हैं, बाकी इधर उधर के लोगों को। सिमिलरली इसमें भी बाबा जो है वो सुरक्षित हैं, अब इधर उधर के वो निकाल के थोड़ा सा कर देंगे। दूसरी बात मुझे ये कहनी है कि मरने वाले हिंदू हैं, महिलाएं कह रहे हैं कि 110 से ज्यादा है महिलाएं और बच्चे। और देखने की बात यह है कि उत्तर प्रदेश सरकार जो बुलडोनर बुलडोजर चलाने में इतनी माहिर है, जब इस तरह का कुछ होता है, कोई और इस तरह के कुछ हादसे वगैरह होते हैं उसके बाद से, तो देखते हैं कि क्या कदम उठाती है प्रशासन। अभी तक तो टोटल ढिलाई चल रही है।
आ, मीडिया की तरफ़ मैं जाऊँगी मुकुल। एक मीडिया में भी ट्रेंड दिखाई दे रहा है कि अब पूरा उसका बही खाता सामने आ रहा है। कई लोग उस बही खाते को छुपा छुपा के दे रहे हैं। जैसे दो तथ्य बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि वह पुलिस में था, उसने वीआरएस नहीं लिया, उसके ऊपर मोलेस्टेशन का केस था जिसकी वजह से वह बाहर गया, इसे भी दबा दिया गया। पाँच अलग अलग मामले उसके ऊपर दर्ज हैं जिसमें मोलेस्टेशन का भी मामला दर्ज है, रेप का भी मामला दर्ज है। दूसरा तथ्य ये। और देखिए कि 2000 में वो गिरफ़्तार भी होता है, लेकिन सारी चीज़ें जिस कवर में चलती है, मुझे चिंता ये है कि ये जो इकोसिस्टम है इस तरह के अंधविश्वास फैलाने वाले लोगों के पक्ष में, यह तो एक दूसरे ढंग का अंधविश्वास है। हम हाई लेवल अंधविश्वास भी देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक बाबा है जिसके प्रति काफ़ी बड़े पैमाने पे ग्रामीण गरीब जा रहा है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि लोग जग्गी की धुन में भी नाचने जाते हैं और वहाँ दूसरे ढंग का अंधविश्वास। ये जो कड़ी है, ये कड़ी सिर्फ़ तभी आती है जब कोई हादसा होता है, मौतें होती हैं।
हाँ ये सही है कि मीडिया तभी उसे इस तरह से दिखाता है। किसी भी मामले में देख लो, चाहे वो आसाराम थे, वो उससे पहले बापू थे, चाहे वो राम रहीम थे, वो भी एक महान व्यक्ति थे, वो भी गॉड के मैसेंजर थे। जब हादसा होता है तब तो मीडिया को ये लगता है कि इस दौरान वो, पर उसके अलावा उसे हिम्मत नहीं है किसी का कोई कच्चा चिट्ठा सामने ला सके। आ, क्योंकि उसकी भी दुकानदारी इन लोगों से चलती है। क्योंकि मुझे हैरत होती है, मीडिया भी कम दोषी नहीं इस अंधविश्वास और बाबागिरी को बढ़ाने में। आप देखिए कि राशिफल तो एक बहुत कॉमन सी बात है, चलिए उसे हल्के में ले लिया जाता है, लेकिन चुनाव में कौन जीत रहा है, कौन प्रधानमंत्री बनेगा, इसके लिए भी पैनल टीवी नेशनल मीडिया पर बैठाए जाते हैं और वो जन्म कुंडली निकाल के बताते हैं कि ये जीत रहे हैं, इनका राजयोग है, वो जीत रहे हैं। यानी इस दर्जा जब आप एक अंधविश्वास फैलाएँगे, एक बिल्कुल गैर वैज्ञानिक बातें करेंगे, सूर्य ग्रहण हो रहा है तब भी वो पंडितों को लेकर बैठ जाएँगे, जबकि सबको पता है किसी सदी में कि सूर्य ग्रहण क्यों हो रहा है, चंद्र ग्रहण क्यों हो रहा है, तब भी वो सूतक और ये सब लेकर नहीं, मैं ये मैं, नहीं
लेकिन मुकुल, मैं यहाँ मैं यहाँ कहना चाहूँगी सबको नहीं पता है, ये अंधविश्वास का बड़ी दुकान है। हम ये मान के चलते हैं कि सबको पता है।
नहीं, मैं यही कह रहा हूँ कि तभी मीडिया की भी दुकानदारी इस सबसे चलती है, इसलिए जी जी हाँ, वो अब तो जो आ, हम लोगों को जो जनवादी मीडिया है या वैकल्पिक मीडिया, उसे तो सोशल मीडिया और उसके लिए तो हँसी उड़ाते हैं वो मीडिया वाले।
मीडिया मतलब आप गोदी मीडिया ये कर दें, हाँ।
खैर, क्योंकि असली मीडिया का काम यही कर रहा है सवाल उठाने का। वो जो मीडिया जो भाई टीवी पे दिखता है, अखबारों में छपते हैं, उन लोगों का धंधा भी इससे खूब चलता है तो वो भी इन्हें प्रश्रय देते हैं, जैसे राजनेता देते हैं। इसलिए वो उनका कोई कच्चा चिट्ठा नहीं खोलते। जब एक हादसा हो गया, ये भी उनके लिए टीआरपी का विषय है तो वो इस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं, अब उनका पूरा रहस्य लोक खोल कर रख दिया जाएगा। ये एक मामला है।
लेकिन अदिति, एक चीज़ और दिखाई दे रही है कि इस तरह के जितने बाबा हैं, मैं यहाँ आसाराम बापू से लेकर गुरमीत राम रहीम, जिनके ऊपर बहुत सीरियस ऑफेंसेस हैं, रेप के, मर्डर के, ऐसे ऑफेंसेस हैं, और यह बाबा तो सामने ही है, इनके भक्तों की कतार में महिलाएँ सबसे ज़्यादा दिखाई देती हैं डिफेंड करने वाली। ये जो एक विडंबना है, इसे हम कैसे समझें?
देखिए, मुझे अब पता नहीं कि ये, मैं एक तरफ़ से इस बारे में ये सोचती हूँ कि क्या ये ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन का कोई फेलियर है कि ये बाबाओं के एकदम से, जिसे कहते हैं कि मशरूम की तरह निकल के आ रहे हैं हर जगह, क्या कारण है इसमें? और ये जो ये जितना मुझे पढ़ने में आया, ये बहुत ही पिछड़े वर्ग के लोग थे जो इन Bhole baba के फॉलोअर्स थे। मुझे लगता है कहीं एक कुछ एक खालीपन है या कहीं बेरोजगारी है, ज़िंदगी इतनी त्रस्त है, पता नहीं क्या आशा दिलाते हैं, कहते हैं इनके ऊपर जो केस था, इन्होंने तो कहा था किसी को हम ज़िंदा कर देंगे, कोई लड़की मर गई थी उसको, जो अखबारों में आया है उसी हिसाब से। तो इस तरह की एक उन्हें ना कुछ आशाएँ देते हैं या सपने दिखाते हैं जिस वजह से ये खींचे चले जाते हैं। मेरे हिसाब से तो यही समझ में आता है कि ये कहीं एक सामाजिक फेलियर है।
एक बड़ा समाज में वैक्यूम जो क्रिएट हुआ है, और मुझे लगता है इसका लिंक जो politics के साथ है वह भी बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि हर इस तरह के बाबा का जो पॉलिटिकल लिंक है वही जो उनको बचाता है, वही इनको पनपने भी देता है।
जी।
राम रहीम के बारे में हम हमेशा जानते हैं कि जैसे ही चुनाव होता है पैरोल मिलती है, फरलो मिलता है, बाहर जाता है। तो यह एक अलग चर्चा का मुद्दा है, लेकिन जो बचाया जा रहा है, जो साजिश हो रही है बचाने की, वह बहुत खतरनाक है। अब हम चलते हैं अपने तीसरे मुद्दे की तरफ़। 4 जून को Loksabha का परिणाम आता है और तब से लेकर अभी तक जो आंकड़े हमारे सामने हैं वह बता रहे हैं कि किस तरह से मुसलमानों के खिलाफ नफरत का उबाल आया हुआ है। और साफ़ तौर पर आठ mob lynching के मामले हैं, बड़े तौर पर भीड़ द्वारा हिंसा का मामला है और जहाँ पे राज्य सरकारें बुलडोजर चला रही हैं, वैसे तीन से चार मामले हमारे सामने आए हैं। इस पर क्या है पंच? मुकुल।
अब mob lynching ये बिल्कुल नहीं थम रही है, जो पहले दौर था वही अब दौर है। और मेरा मानना है कि अब जैसे एक ये नए कानून लाए गए हैं, उस पर ये बहुत ढिंडोरा पीटा जा रहा है, mob lynching के खिलाफ सख्त कानून लाया गया है, लेकिन देखते हैं कि इसका कैसा और किसके खिलाफ इस्तेमाल होता है, क्योंकि अभी तक ये दिखाई दे रहा है कि जो पीड़ित है उसके खिलाफ भी इस तरह की कानून का सहारा लिया जा रहा है।
अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
भाषा, इस पे मेरा पंच ये है कि सरकार तो बन चुकी है, लेकिन जो संकुचित होने की झल्लाहट है वो नज़र आ रही है और नफरती एजेंडा, लोगों को बांटे रखने का एजेंडा ये पूरी तौर पे जारी है। आपका पंच भाषा?
मेरा मानना है कि जो स्टेट है, जो सरकार है, जो सत्ता है बीजेपी की, वह बदला लेने पर उतारू है। इसीलिए हमें दिखाई देता है कि एनडीए के जो सांसद हैं वे पब्लिकली बोलते हैं कि मुसलमानों और इन लोगों ने हमें वोट नहीं दिया है, हम इनके लिए काम नहीं करेंगे। यह पूरा का पूरा सिलसिला बिहार से लेकर अंडमान निकोबार तक जाता है और वही दिखाई दे रहा है जमीन पर लिंचिंग के तौर पर आजाद हो गए हैं हत्या करने वाले। मुकुल, जो चीज दिखाई दे रही है कि नफरत का बोलबाला है और जरा जरा सी बात पर, मतलब एक दुकानदार के पास दो मुस्लिम लड़के पहुँचते हैं सामान लौटाने के लिए और वहाँ पर टसल होता है और लिंचिंग जैसी नौबत आती है। यहाँ मैं बात कर रही हूँ बुलंदशहर की। इस तरह की अनगिनत घटनाएँ हैं, कोई रोकथाम नहीं, उन्हीं के खिलाफ एफआईआर।
जी, यही उन्हीं के खिलाफ शांति भंग में एफआईआर हो गई। तो मैं वही कह रहा हूँ कि जो mob lynching के नाम पर कानून लाया गया है, डर यही है कि इसका इस्तेमाल भी माइनॉरिटी के खिलाफ ही होगा, क्योंकि दो लोग जिन्हें पीटा लोगों ने, मॉब ने, उनके खिलाफ कोई एफआईआर, कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये लगातार आप देखिए कि किन मुद्दों को, जैसे अब राहुल गांधी का ही मुद्दा है, उन्होंने ये कहा कि हिंदू हिंसा नहीं फैलाता, लेकिन जब वो एक टारगेट करके बीजेपी को कह रहे हैं, उसे एक मुद्दा बना लिया गया और जगह जगह प्रदर्शन हो रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी की मांग हो रही है। यानी इस तरह से आपकी भावनाओं को हमें बताया जाता है कि आपकी भावनाएँ आहत हुई हैं, चलिए आप प्रोटेस्ट कीजिए। उनसे हमें पता चलता है बीजेपी वालों से कि यहाँ हिंदुओं की भावनाएँ आहत कर दी गई हैं। तो ये जो आहत करने का खेल है और उस पर मॉब को उस तरह से उतारा गया है, और वो जो ये अभी तक स्वीकार वाकई में नहीं कर पा रहा है बीजेपी की भक्त मंडली कि हम जो है बहुमत से कम रह गए हैं, हार गए हैं, इसी वजह से हमले और बढ़े हैं।
तो अदिति, 240 पर सिमट गई बीजेपी, तो क्या सारा दोष मुसलमानों के नाम पर मत दिया जाएगा? क्योंकि एक चीज दिखाई दे रही है कि उत्तर प्रदेश, लखनऊ, अकबरपुर में जिस तरह से मकान गिराए गए, मध्य प्रदेश में मांडला में ईद से पहले जिस तरह से बुलडोजर चला और मकान गिरा दिए गए, तो एक तरफ इंडिविजुअल हिंसा है जो लोगों को मार रही है और दूसरी तरफ स्टेट है जो बुलडोजर चला रहा है।
हाँ, ये मुझे कुछ लग रहा है कि जैसा आपने पहले मेंशन किया था, ये कुछ इस तरह का सजा देने की कुछ एक वो मुहिम सी चल रही है और उसमें नफरत भी उस तरह से चल रहा है। लेकिन भाषा, इसमें मैं एक चीज कहना चाहूँगी कि मुझे लगता है कि विपक्ष यानी इंडिया ब्लॉक को भी संसद में भी और संसद के बाहर भी एकजुट होकर इसका मुकाबला करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं 4 जून के बाद ये इस तरह के अटैक्स, और ज्यादातर बीजेपी शासित प्रदेशों में आप देख रहे हैं कि इस तरह का हो रहा है। तो मुझे लगता है कि इसमें विपक्ष को भी थोड़ा और मिलके आवाज उठानी चाहिए सड़कों पर भी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे लगता है कि यह सवाल बहुत जरूरी है कि विपक्ष किन मुद्दों पर सवाल उठाएगा, सरकार को घेरेगा। और आपसे अपील है कि आप India ki Baat हो, न्यूज़ क्लिक हो, इसके साथ लगातार बने रहिए, जुड़े रहिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया मुकुल और अदिति, नमस्कार।
नमस्कार।